हर देशवासी को मूलभूत सुविधाएं मिलें और हर शहर और गांव आधुनिक कनेक्टिविटी से जुड़े, ये हमारे दूरदर्शी प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi ji की गारंटी है। और मोदी जी की गारंटी यानी गारंटी पूरी होने की भी गारंटी, क्योंकि बीते दस वर्षों में देश भर में कनेक्टिविटी के क्षेत्र में अभूतपूर्व काम हुए हैं, जिसका लाभ छत्तीसगढ़ के लोगों को भी मिला है।
भारत में जो ये बदलाव आ रहा है, वो भारत के नागरिकों की ईज ऑफ लिविंग भी बढ़ा रहा है, उन्हें एम्पावर कर रहा है।
प्राकृतिक सुंदरता, आदिवासी शिल्पकला और वैभवपूर्ण संस्कृति का प्रतीक छत्तीसगढ़, यहाँ के लोगों की ईज ऑफ लिविंग बेहतर बनाने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी चौंतीस हजार चार सौ करोड़ रुपए से अधिक की दस परियोजनाओं का लोकार्पण, उद्घाटन एवं शिलान्यास आज कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में सोलह सौ मेगावाट का N T P C Lara super thermal power station चरण एक का लोकार्पण एवं सोलह सौ मेगावाट चरण दो का शिलान्यास आज किया जा रहा है। लगभग इकतीस हजार तीन सौ करोड़ रुपए की इन परियोजनाओं से कम लागत की चौबीस सेवन बिजली की उपलब्धता सुनिश्चित होगी। अल्ट्रा सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी एवं सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी पर आधारित इन परियोजनाओं से कोयले की खपत और कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन दोनों में कमी आएगी। इन परियोजनाओं की कुल बिजली का आधा हिस्सा छत्तीसगढ़ राज्य को मिलेगा। आज उद्घाटन एवं लोकार्पण होने वाली अन्य परियोजनाएं हैं कोरबा कोल फील्ड्स में स्थापित दीपका open cast coal handling plant एवं मांड रायगढ़ कोल फील्ड्स अंतर्गत छाल तथा Barod coal handling plant. South eastern coal fields की ये परियोजनाएं इको फ्रेंडली तथा त्वरित रूप से कोयले के परिवहन को सुगम करेंगी। साथ ही कोयले की गुणवत्ता तथा सुरक्षित खनन के लिए भी ये प्रोजेक्ट्स बेहद उपयोगी सिद्ध होंगे। भविष्य में नवीकरणीय ऊर्जा के संचार एवं विस्तार के लिए चार सौ इक्यावन एकड़ क्षेत्रफल में solar energy corporation of India limited द्वारा सौ मेगावाट क्षमता के सौर ऊर्जा संयंत्र के साथ चालीस मेगावाट बटा एक सौ बीस मेगावाट our की बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली की स्थापना की गई है। इससे सालाना करीब पच्चीस करोड़ यूनिट बिजली का उत्पादन होगा। साथ ही बड़े स्तर पर स्थानीय रोजगार का अवसर बनेगा। राष्ट्रीय राजमार्ग उनचास के बनारी से मसनिया कला खंड के निर्माण से बिलासपुर से रायगढ़ ओडिशा बॉर्डर के बीच बेहतर कनेक्टिविटी होगी, जिससे छत्तीसगढ़ के उत्पादों और कृषि उपजों की नए बाजारों और मंडियों तक पहुंच बेहतर होगी। और राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ तीस शिवनगर से अंबिकापुर खंड के दो लेन पेव्ड शोल्डर के निर्माण से अंबिकापुर से बिलासपुर के बीच यात्रा निर्बाध एवं माल की आवाजाही सहज होगी। इन राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण से जांजगीर चांपा सक्ती, सरगुजा, कोरबा एवं आसपास के क्षेत्रों का सामाजिक आर्थिक विकास होगा। बेहतर रेल कनेक्टिविटी के लिए बिलासपुर उसलापुर रेल फ्लाईओवर का लोकार्पण हो रहा है। इससे माल परिवहन को बढ़ावा मिलेगा और यातायात भी तेज होगा। भिलाई में पचास मेगावाट क्षमता के रेलवे सोलर पावर प्लांट का लोकार्पण किया जा रहा है। ये परियोजना ग्रीन एनर्जी क्लीन एनर्जी के संकल्प से सिद्धि की मिसाल है, जिससे प्रतिवर्ष छियासी हजार टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में कमी आएगी। डबल इंजन सरकार के साथ अमृत काल में चौतरफा विकास की ओर बढ़ता छत्तीसगढ़ प्रधानमंत्री Narendra Modi ji के आत्मनिर्भर, विकसित और भव्य भारत के विजन को पूरा करने के लिए कृत संकल्प है।